Season two episode three start होता है और हमें दिखता है कि सॉल टेक्सास में है। सॉल के पास क्लाइंट आउटरीच का काम होता है, इसलिए अब वो अपने ओल्ड एज होम के क्लाइंट्स को मिलने टेक्सास आया हुआ होता है। सैंड पाइपर की बहुत सारी फैसिलिटीज़ होती है तो सब जगह जाकर वो सबसे वो आउटरीच करने वाला होता है, सबको वो अपना क्लाइंट बनाने वाला होता है। फिर से हमें सॉल एक स्टंट पुल करते हुए दिखता है। सॉल को अब सैंड पाइपर अपने फैसिलिटीज़ में एंट्री नहीं देने वाले होते तो इसलिए जब ओल्ड एज होम के लोग अपनी एक फील्ड ट्रिप पर जाते हैं, इस रेस्टोरेंट में जाते हैं, तब उस तब उस बस को वो रोक लेता है। उसके ड्राइवर को उसने पैसे दिए होते हैं। फिर वो अंदर जाकर उन सबसे बात करता है। फिर उन सबको वो बताता है, तुम्हारी जो फैसिलिटी है सैंड पाइपर में तुम सब रह रहे हो तो तुम ज़रा ओवर चार्ज हो गए हो और इसलिए तुम्हें जो पैसे तुमने ज़्यादा पे किए हैं वो तुम्हें वापस मिल सकते हैं। उन सबको समझ में नहीं आ रहा होता। फिर वो एक एग्जांपल लेता है। फिर वो एक ओल्ड लेडी को बोलता है, तुम एक इमेजिन करो कि तुम तुम्हारे ग्रैंडसन के साथ डिनर पर गई हो। तुम डिनर पर गई और जब डिनर ख़त्म हुआ तो तुम्हारा बिल बहुत ही बड़ा था। तुमने जब चेक किया तो सिर्फ ग्लास ऑफ वाटर के लिए तुम्हें बहुत ज़्यादा पैसे पे करने पड़ रहे थे। फिर तुम मैनेजर के पास गए और ये कंप्लेन की। फिर मैनेजर ने अपनी गलती सुधार ली, अपना बिल फिर से लिख लिया और ऊपर से आपको कूपन भी दे दिया। से आपका फ़ायदा भी हो गया और आपका जो बिल था वो भी करेक्ट हो गया। ऐसा ही कुछ सैंड पाइपर में हुआ है। अब वो सबको अच्छे से समझा देता है तो सब उसके क्लाइंट बनने के लिए रेडी हो जाते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें मीटिंग दिखाई गई है टू फर्म्स के बीच में। सॉल के वर्क से उसके बॉस इंप्रेस्ड होते हैं। उसने 23 न्यू क्लाइंट्स लाए हुए होते हैं सिर्फ एक ही मीटिंग से। चक भी वह होता है। फिर चक उसे रोक लेता है और बोलता है कि तुमने जो नंबर्स लाए हैं बहुत ही इंप्रेसिव है, पर मुझे एक सवाल है कि इतना अच्छा कि इतना अच्छा अगर रिजल्ट मिल रहा है तो हमारा जो ऑपोजिशन है उन्हें लगेगा कि हमने कुछ इलीगल किया है। वो वो सॉल पर शक कर रहा होता है कि सॉल ने इलीगली उन सब लोगों को सॉलिसिटेट किया है, यानी कि उन लोगों को एक जगह लेकर गया और उनसे उसने बात की है। इलीगली ही सॉल ने यह सब किया होता है, तो ये चक उन्हें पॉइंट करता है। सॉल फिर स्टोरी मेकअप करता है। वो बोलता है कि मेरी एक क्लाइंट वहाँ थी, मैं उससे मिलने गया था और मैंने उसे सब कुछ समझाया। ओल्ड पीपल जो होते हैं वो सब एक दूसरे की बात हमेशा सुनते रहते हैं। ये सब लोग बहुत ही बातें करते हैं। तब उसने बहुत सारे लोगों को बताया और सबको पता चल गया था, इसलिए मैंने ये सब क्लाइंट साइन किए थे। फिर भी सॉल फिर भी सॉल बोलता है कि अगर इसमें हमें कुछ ट्रबल हो सकता है तो नेक्स्ट टाइम से मैं नहीं करूँगा, मैं कुछ और तरीका सोचूंगा ये सब करने का। सॉल का बॉस उसे बोलता है कि ये तुम्हारा जॉब है, तुम कैसे भी करो, हम तुम्हें फुल सपोर्ट करते हैं। किम सॉल को इतना रिस्पॉन्स नहीं दे रही होती। फिर सॉल ऊपर जाता है और उससे बात करना चाहता है। किम उसे बोलती है कि तुमने क्या किया इतने सारे क्लाइंट्स लाने के लिए। किम को पता होता है कि इसने कुछ तो गड़बड़ की है।
किम उसे बोलती है कि तुमने जो भी कुछ किया होगा पर तुम कुछ भी इलीगल प्लीज़ मत करना, क्योंकि मैंने तुम्हें रिकमेंड किया था, इसी वजह से तुम्हें यह जॉब मिला है। अगर तुम कुछ भी करोगे तो मेरी जॉब भी जा सकती है। सॉल बोलता है कि ये जो ओल्ड लोग हैं इन्हें रिप्रेजेंट करने के लिए कोई भी नहीं है। अब इनके पास एक लॉयर है और ये एक अच्छा काम है। फिर भी सॉल उसे अश्योर करता है कि मैं अब अच्छी तरीके से इन सबको फिर से टारगेट करूँगा। नेक्स्ट सीन में हमें Mike दिखता है, वो अपने ग्रैंड डॉटर से खेल रहा होता है। वो अपने डॉटर इन लॉ के पास जाता है और उसे कुछ पैसे दे देता है। वो अब फिर से बॉडी गार्ड्स वगैरह की जॉब कर रहा होता है, इसलिए उसे अच्छे पैसे मिल रहे होते हैं, इसलिए वो अब अपनी फैमिली को प्रोवाइड करने वाला होता है। उसकी डॉटर इन लॉ उसकी डॉटर इन लॉ टेंशन में होती है, इसलिए Mike फिर उसे पूछता है कि क्या हुआ, मुझे पता है कुछ तो गड़बड़ है। वो बोलती है, वो पहले बोल नहीं रही होती, फिर वो उसे बता देती है। वो बोलती है कि मैंने गन शॉट सुने थे, ये घर के बहुत ही पास थे। पिछली रात जब मैंने देखा था वो ज़रा बाहर से आ रहे थे, पर कल बहुत ही पास ये गन शॉट मुझे सुनाई दी है। जब मैंने पुलिस को कॉल किया तो एक घंटे के बाद पुलिस आई और फिर उन्होंने इतनी छानबीन भी नहीं की। वो बहुत ही डरी हुई होती है। Mike उसे बोलता है कि मैं यहाँ सो सकता हूँ, अगर कोई प्रॉब्लम हुआ तो मैं रात में देख सकता हूँ। उसे बोलती है ये सब करने का कोई भी ज़रूरत तुम्हें नहीं है। वो उसे स्ट्रिक्टली मना कर देती है। नेक्स्ट नेक्स्ट सीन में सॉल हमें उसके बॉस के साथ कन्वर्सेशन करता हुआ दिखा है। वो अपने बॉस को बोलता है कि अब हम client outreach के लिए टीवी एड्स रन कर सकते हैं, बहुत ही टारगेटेड ये टीवी एड्स होंगे। तो उसे पता होता है कि सब बूढ़े लोग एक ही टीवी शो देखते हैं और उनका टाइम भी फिक्स होता है, इसलिए अगर हमने ये एड रन की तो हमें बहुत ही बेनिफिट हो सकता है। उसके बॉस को भी ये आइडिया पसंद आता है। उसका बॉस दो तीन दिन के लिए बाहर जाने वाला होता है। उसका बॉस उसे बोलता है कि जब मैं वापस आऊँगा तब हम इसमें फिर से डिस्कस करेंगे। उसके बॉस उसे बोलते हैं कि हमने कुछ ईयर्स पहले भी एक एड रन की थी। सॉल फिर उस एड को देखता है और वो बहुत ही बुरी होती है। अब सॉल डिसीजन लेता है और सॉल अब अपने आप ही एक एडवर्टाइजमेंट शूट करने वाला होता है। वो एक अच्छे से एडवर्टाइजमेंट शूट करता है जिसमें एक ओल्ड लेडी बता रही होती है कि मेरे सब पैसे ओल्ड एज होम वालों ने ले लिए। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप Davis Main को कांटेक्ट कर सकते हैं, ये उस सब एडवर्टाइजमेंट में दिया होता है। Mike को अपनी डॉटर इन लॉ और ग्रैंड डॉटर की सेफ्टी की चिंता होती है, इसलिए वो कार में उनके घर के सामने बैठा हुआ होता है। रात भर नज़र रखता है पर उसे कुछ भी गन शॉट वगैरह सुनाई नहीं देते। फिर वो नेक्स्ट दिन अपने जॉब पर चला जाता है। उसे फिर से अपनी डॉटर इन लॉ का कॉल आता है। वो उसे बोल रही होती है कि कल भी गन शॉट मुझे सुनाई दिए थे, ये तीन गन शॉट्स थे। वो अपने घर पर गोली चली है ऐसा उसे लग रहा होता है, पर Mike उसे बोलता है कि ये गोली के निशान नहीं है, पर उसे बिलीव नहीं हो रहा होता।
वो Mike की कोई भी सुन नहीं रही होती। वो बहुत ही डिस्टर्ब होती है, इसलिए Mike उसे बोलता है कि तुम्हें ये नींद में एक ड्रीम आया हुआ होगा, पर वो उसका कुछ भी सुन नहीं रही होती है। फिर Mike उसे बोलता है कि अब तुम यहाँ नहीं रहोगी। अब वो उसके लिए एक नया अपार्टमेंट बाय करने वाला होता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि सॉल किम को अपनी एडवर्टाइजमेंट दिखा रहा होता है। किम उसको बहुत ही अप्रिशिएट करती है, बोलती है कि बहुत ही अच्छी एडवर्टाइजमेंट है, इससे बहुत लोग तुम्हें कांटेक्ट करेंगे। उसको बिलीव नहीं हो रहा था। वो सॉल को बोलती है कि मुझे बिलीव नहीं हो रहा कि तुम्हारे बॉस ने ये अप्रूव किया है। सॉल बोलता है कि उसको ये भी अच्छा लगा था। सॉल झूठ बोल देता है। नेक्स्ट दिन वो बिना परमिशन की एड रन कर देता है। जब वो एड रन होती है तब थोड़ी देर बाद बहुत सारे कॉल उसे आने लग जाते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें Mike पेट डॉक्टर की यहाँ दिखाया गया है। यही डॉक्टर उसे हमेशा जॉब्स वगैरह अवेलेबल करके देता है। Mike उसे बोलता है कि ज़्यादा जिसमें पैसे मिलेंगे अब मुझे वो जॉब चाहिए। वो डॉक्टर उसे बोलता है कि अगर तुम्हें ज़्यादा पैसे चाहिए तो जॉब भी उतना हाई रिस्क का हो सकता है। Mike इसके लिए रेडी नहीं होता। वो डॉक्टर उसे दूसरा जॉब देता है जिसमें उसे कम पैसे मिलते हैं। रात में Mike को उसी डॉक्टर को कॉल आता है। वो डॉक्टर Mike को बोलता है कि तुम्हें अगर नेक्स्ट लेवल पैसे चाहिए होंगे तो मेरे पास एक जॉब है, पर इसकी डिटेल्स उसे पता नहीं होती। Mike को बोलता है कि स्पेसिफिकली तुम्हें रिक्वेस्ट किया गया है। सॉल के अपार्टमेंट में स्कीम भी होती है और वो मूवी देख रहे होते हैं। फिर सॉल को उसके बॉस का कॉल आ जाता है। वो उस पर चिढ़ रहा होता है, तुमने मुझसे परमिशन नहीं ली और फिर भी तुमने ये एड रन कर दी, ये ऐसा नहीं हो सकता। मुझे पता था कि तुम अच्छे से इस ऑफिस में काम नहीं कर सकते, फिर भी मैंने तुम पर ये ट्रस्ट किया था। सॉल उसे बोलता है कि हमें जो रिजल्ट मिले हैं बहुत ही अच्छे हैं और मैंने ये ज़्यादा डेमोग्राफिक में भी ये रन नहीं किया है, यानी उसने ज़्यादा पैसे भी वेस्ट नहीं किए होते। फिर ये कन्वर्सेशन वो एंड कर देता है। रात में हमें दिखता है कि Mike नाचो से मिलने आया हुआ होता है। ये जो जॉब Mike को मिलता है ये नाचो ने ही ऑफर किया होता है। नाचो से बोलता है कि एक आदमी है जिसे मुझे मार देना है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।